Hello friends, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में 10 अगस्त के एग्जाम रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं हम उन्हें यहाँ सॉल्व करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट. तो फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन की अठहत्तरवीं वर्षगांठ किस दिन मनाई गई? ऑप्शंस हैं 5 अगस्त, 6 अगस्त, 7 अगस्त या 8 अगस्त। तो 8 अगस्त 1942 को महात्मा गांधी द्वारा अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के बॉम्बे सत्र में भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किया गया था। 8 अगस्त को ही भारत छोड़ो आंदोलन की 78वीं वर्षगांठ मनाई गई। तो इसमें उत्तर ऑप्शन डी 8 अगस्त सही है। इसे अगस्त आंदोलन के नाम से भी जाना जाता है। ये आंदोलन भारत में ब्रिटिश शासन को समाप्त करने की मांग के लिए शुरू किया गया था। गांधी ने आंदोलन के दौरान अपना प्रसिद्ध नारा करो या मरो दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, T twenty men's world cup 2021 कहाँ आयोजित होगा? ऑप्शंस हैं ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, साउथ अफ्रीका या यूएई। तो ये इंडिया में आयोजित होगा। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी इंडिया सही है। 2020 का T twenty men's world cup स्थगित कर दिया गया कोविड नाइन्टीन की वजह से, जो ऑस्ट्रेलिया में होना था। इसे अब 2022 में ऑस्ट्रेलिया में होगा। क्रिकेट की बात करें तो बीसीसीआई ने वीवो के साथ स्पॉन्सरशिप सौदा स्थगित कर दिया है। वीवो 2020 के आईपीएल से नहीं जुड़ेगा। आईसीसी की बात करें तो आईसीसी का full form international cricket council है। इसके चेयरमैन इमरान ख्वाजा हैं और इसका मुख्यालय दुबई यूएई में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश सैनिकों के लिए स्मारक का निर्माण करेगा? ऑप्शंस हैं लेबनान, बांग्लादेश, नेपाल या चाइना। तो बांग्लादेश सैनिकों के लिए स्मारक का निर्माण करेगा। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी बांग्लादेश सही है। 1971 में देश के स्वतंत्रता संग्राम के दौरान शहीद हुए हमारे भारतीय सैनिकों के लिए बांग्लादेश एक स्मारक का निर्माण करेगा। स्मारक का निर्माण बांग्लादेश की स्वतंत्रता की 50वीं वर्षगांठ के साथ होगा। बांग्लादेश की बात करें तो बांग्लादेश की राजधानी ढाका है और बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पनडुब्बी OFC का उद्घाटन किसने किया है? ऑप्शंस हैं अमित शाह, राजनाथ सिंह, नितिन गडकरी या नरेंद्र मोदी। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 10 अगस्त 2020 को चेन्नई और पोर्ट ब्लेयर को देश से जोड़ने वाली पनडुब्बी समर्पित ऑप्टिकल फाइबर केबल OFC का उद्घाटन किया है। ये पनडुब्बी केबल पोर्ट ब्लेयर को स्वराज द्वीप, little Andaman, Car Nicobar, Kamorta, Great Nicobar, Long Island और रंगत से भी जोड़ेगी।
ये तेज और अधिक विश्वसनीय मोबाइल और लैंडलाइन दूरसंचार सेवा को सक्षम करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के दो गाँव को सुनामी तैयार मान्यता मिली है? ऑप्शंस हैं उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, वेस्ट बंगाल या तमिलनाडु। तो उड़ीसा के दो तटीय गाँवों को आपदा का सामना करने के लिए उनकी पूरी तैयारी के लिए यूनेस्को द्वारा सुनामी तैयार होने के रूप में मान्यता दी गई है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए उड़ीसा सही है। उड़ीसा देश का पहला राज्य बना है जिसके पास इस तरीके के गांव हैं और ये देश हिंद महासागर क्षेत्र में सम्मान हासिल करने वाला भी पहला देश बन गया है। इस, इन गांवों के नाम हैं वेंकटरापुरा और नोलियासाही गांव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्यूचर ब्रांड इंडेक्स 2020 में रिलायंस किस स्थान पर है? ऑप्शंस हैं एक, दो, तीन या चार। तो फ्यूचर ब्रांड इंडेक्स 2020 में रिलायंस का दूसरा स्थान है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी दूसरा सही है। इस लिस्ट में आप देख सकते हैं मुकेश अंबानी के oil telecom group Reliance Industries को फ्यूचर ब्रांड इंडेक्स 2020 में एप्पल के बाद दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है। ये एक ग्लोबल परसेप्शन study है जो ब्रांड इंडेक्स जारी करती है। रिलायंस इंडस्ट्रीज़ की बात की जाए तो इसकी स्थापना 8 मई 1973 को हुई थी और इसके संस्थापक धीरू भाई अंबानी हैं और सीईओ मुकेश अंबानी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेजिंग अयोध्या पुस्तक किसने लिखी है? ऑप्शंस हैं नीना राय, प्रियंका केसरी, सुशील कुमार या रीमा आहूजा। तो नीना राय ने अमेजिंग अयोध्या पुस्तक लिखी है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए नीना राय सही है। ये राम मंदिर भूमि पूजन के साथ प्रकाशन संस्था ब्लूम्सबरी ने अपनी नवीनतम पुस्तक की घोषणा की है जो अयोध्या के इतिहास पर प्रकाश डालेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वैज्ञानिक को C R S I chemical research society of India कांस्य पदक 2021 मिला है? ऑप्शंस हैं doctor Shrihari Pabaraja, doctor Ramesh Joshi, doctor Harshvardhan या डॉक्टर विनय कुमार। तो डॉक्टर श्रीहरि पबरजा को C R S I chemical research society of India कांस्य पदक 2021 से सम्मानित किया गया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए सही है। ये आई आई सी टी यानी Indian Institute of Chemical Technology के organic synthesis and process chemistry विभाग के सीनियर प्रिंसिपल साइंटिस्ट हैं। इन्हें प्राकृतिक उत्पादों के संश्लेषण के क्षेत्र में उनके योगदान और नई रासायनिक तत्वों के लिए विधि विकास के लिए सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे कैपिटल इंडिया फाइनेंस लिमिटेड ने कार्यकारी अध्यक्ष बनाया है? ऑप्शंस हैं जगदीप राय, प्रदीप जोशी, हर्ष बनवाला या राजेंद्र अग्रवाल। तो हर्ष बनवाला को कैपिटल इंडिया फाइनेंस लिमिटेड ने कार्यकारी अध्यक्ष बनाया है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी सही है। इससे पहले हर्ष बनवाला छः साल के लिए नाबार्ड के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत किस देश में होने वाले कावकाज 2020 अभ्यास में हिस्सा लेगा? ऑप्शंस हैं यूएसए, रसिया, जापान या ऑस्ट्रेलिया। तो रसिया में होने वाले कावकाज 2020 अभ्यास में भारत हिस्सा लेगा। ये एक मल्टीलेटरल एक्सरसाइज है जिसमें हमारा देश भारत, चाइना, ईरान, पाकिस्तान और भी देश भाग लेंगे। कावकाज रसिया का एक पोर्ट है। तो ये थे आज के important questions. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.